आसनसोल में अपेंडिक्स ऑपरेशन होने के कारण माध्यमिक परीक्षार्थी जयंत अस्पताल से नहीं दे सका माध्यमिक की परीक्षा। ऑपरेशन के बाद भी जयंत शारीरिक तौर पर स्वस्थ नहीं था। उत्तर दिनाजपुर जिले के इटाहार में खाना बनाते वक्त घर में लगी भयावह आग। आग में जलकर खाक हुए लाखों रुपयों के सामान। इस घटना से परिजन आए सदमे में। पुलिस कर रही है घटना की जांच। मालदा जिले में फिर एक बार जमीन विवाद का मामला सामने आया। इस मामले में पुलिस ने एक व्यक्ति को हिरासत में लिया। अभियुक्त से पूछताछ शुरू की गई। भाजपा नेता राहुल सिन्हा ने सोमवार को मुर्शिदाबाद जिले के बहरमपुर में एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए राज्य सरकार पर निशाना साधा। कहा, तृणमूल सरकार एक असामाजिक व असभ्य सरकार है। मालदा में एक वृद्धा पति के ऊपर धन संपत्ति पाने के लालसा में पत्नी व बेटे ने किया निरंतर अत्याचार। वृद्धा पति चोटिल होकर भर्ती हुआ अस्पताल में, जताया अकेलेपन का दुख। हुगली के उत्तरपारा में दूषित पानी को लेकर पड़ोसियों के बीच हुई झड़प। आरोप कई दिनों से शिवानी घोष के घर में पड़ोसी के घर का दूषित पानी गिरता था, जिसका विरोध करने पर पड़ोसी ने शिवानी व उसके पति पर किया हमला। थाने में हुआ मामला दर्ज, पुलिस जांच में जुटी। रानीगंज में एक नवीं श्रेणी में पढ़ने वाली छात्रा के साथ दुष्कर्म करने की घटना घटी। पीड़िता छात्रा अस्पताल में कराई गई भर्ती। छात्रा के परिजन ने अभियुक्त जामरुल इस्लाम के खिलाफ थाने में मामला दर्ज करवाया। पुलिस जांच में जुटी। वहीं अभियुक्त घटना के बाद से ही फरार। रानीगंज के अंजुमन उर्दू गर्ल्स हाई स्कूल के प्रतिनिधि दल सोमवार को आसनसोल के ए डी आई दफ्तर पहुंचकर साक्षात्कार किया। उर्दू स्कूल के छह छात्राओं को एडमिट कार्ड न देने की वजह से वह परीक्षा नहीं दे पाई थी। इसी मुद्दे को लेकर स्कूल के प्रतिनिधि ए डी आई दफ्तर पहुंचे। मुर्शिदाबाद के डोमकल के एक नदी से एक पचपन वर्षीय व्यक्ति का शव हुआ बरामद। मृतक मानसिक रूप से था विक्षिप्त। पुलिस ने शव बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। घटना की जांच हुई शुरू। उत्तर दिनाजपुर जिले में एक पिता ने अपने बेटे को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस सूत्रों के अनुसार बेटा मंगल सोरेन अपने पिता बुलाई सोरेन को पैसे के लिए दिन रात उस पर अत्याचार करता था, जिससे तंग आकर पिता बुलाई ने अपने बेटे मंगल की धारदार हथियार से हत्या कर दी। पुलिस ने पिता को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया।